आप लोगे बते हैं कि इस थे चिशन में बच्छोंको चाहिए का जो प्रूलम और एक बढ़ों को लेकिन बच्चों को सरदिक ईद्फिक का जो उसके बहुत जादा बच्ट से बाता है बुए पाने से सर्दी खासी बहुत तीजी से होता है और उसका हमेपेथिक मेडिसीन भी आप लोगों को बताएंगे जो बहुत ही इंपेटर काम करती है तो दोस्तों सर्दी के दिनों में आप अपने बच्चों को उनी कपड़ा गर्म कपड़ा पहना कर रखें जिससे बच्चों को सर्दी खासी का प्रोलम है नहीं होगा दूसरी चीज है आप बच्चों को शुवर सुबर ठेंड पाए नहीं गर्म पानी हरका सुसुवर पानी दे उससे बहुत बेटर पेट होगा क्योंकि ठेंड के दिनों में कांस्टिपेशन का जो प्रोलम है ज्यादा दिखता है और तिसरी अगर ठंड के दिनों में बच्चा अगर कुछ होता है तो उसे बस हांध होगा कुछ खाने के लिए वोलने को कि डेक्टिरियल और फायर इंफ्रेक्स होने का चांसे ज्यादा बताव से अब आप लोगों को होमेपैथिक मेडिसिंग बताएंगे यह तो टिप्स आप ही जानत है जिससे टिप्स वाला फॉलो करें अगर अगर आपका बच्चा सुवा सुवा निकले और उसे नाक से पानी आया है सर्दी हो जाया है तो बस आप कुछ ने एकोनाइट मेडिसिन थाटी पावर में दिन मतिन वर दें दूसरी मेडिसीन है एलियम सिपा इलियम सिपा से भिया है नाक में पाने अगर तेज भा रहा है तो एलियम सिपा एक गुंद तीन वर दें और उसके साथ एक पायो कंबिनेशन मेडिसीन है पांच नमर का उसे आप अपने बच्चों को जूदू गोली तीन वर दें मतलब कि ठंड किसीजन में जो सर्दी खा अब सर्दी खासी को बहुत बहुतर तरीके से खुद चीट कर सकते हैं तो मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइब स्ब्सक्राइब और सेर्ट करना ना उखिए